इंद्वr में कोरोनावायरस के मरिजों का इलाज कर रहें चिकितुकों की आशंका है कि इंद्वr में कोविड-19 की ज्यादा घातक प्रजाति का प्रकार यहां तबाही मचा रहा है। हो सकता है ये वुहान जैसा हो अब इंदोर के COVID-19 के मरीजों के नमूनों को जाच के लिए राश्ट्रिय विशाणू इस विज्ञान संस्थान भेरा जाएगा ताकि ये पता किया जा सके की COVID-19 की प्रजादी का प्रकार देश के अन्र भागों में चल रहे COVID-19 से ज्यादा घा तक है इंदोर जिले में आब ता COVID-19 से संकर में 57 लोगों की मौत हो चुकी है इसके बाद चिकित्सकों ने इंदोर में फैले कोरोना के मरीजों के नमूनों को जाच के लिए राश्ट्रिय विशानू विज्ञान संस्थान पूने भेजे जाने का फैसला किया है ठाकि अपन विज्ञान संस्थान पूने भारत का एक अग्रीन अनुसंधान संस्थान है जहां माहत्मा गांधी मेमोरियल मेडिकल कॉले इंदोर की डीन जोती बिंदल ने बताया हमने महसूस किया है कि इंदोर बेल्ट में COVID-19 की जो प्रजाती का प्रकार है वे ज्यादा घातक है इसक की वाइरस के अनुवांचिक टत्व को निकाल कर उसकी तुलनादेश के अन्य कोरोना वाइरस के मरीजों के नमूनों के साथ की जा सके है मैं ऐसा कोई भी स्पेकुलेशन नहीं करूंगी और ना करना चाहूंगी पर मैं ये बताना चाहूंगी कि हमारे पास जो मरीज आ रहे हैं वो काफी एडवांस स्टेज ऑफ डिजीज में आ रहे हैं और उनको साथ में को मॉर्बडिटीज बहुत हैं जैसे कि हमने देखा ड इन प्रकार के मुख्य रूप से जीन्स हैं ये म्युटेशन जीन्स होते हैं और कुछ जादा वेडूलेंट होते हैं वें कुछ कम वेडूलेंट होते हैं प्योर्ली सांटिफिक रूप से ये स्टडी कराये जाने की कोशिश की जा रही है कि किस जगे का Orion किसजीन कह 창 साथ क है यह स्टड़ी हमें वैक्सिन डेवलप करने में मदद करेगी आज हमाएं पास बोपाल से सैंपल चलके आ हैं इन दौर के सैंपल हमारे पास उपलब दी हैं हमने नाशनल इंस्टीट ओफ वाइरलोजी पुने में बात की है वो इस वाइरस को कल्चर करके और फिर ऑटोमेटेंट जीन एक्स्ट्राक्शन करके इसकी स्टड़ी करके हमें बद तंगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित तैक ताने बाने तक चंबल के फिर्णों से नकसलवाधियों के गर ठाक्र जोपडी से महलों तक फेलों से मेलों तक पग्दंडियों से सटकों तक गाउ से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़भीति से कूस्त नीती तक अपके हग् tissue आप देख रहे हैं दखल न्यूज